सो वेल गाइज, अगर आप भी Olymp Trade से प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कैसे आपको Olymp Trade को अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ करना है एंड किस तरीके से आप मोबाइल फ़ोन की हेल्प से उसमें स्ट्रेटजीज को अप्लाई करना है एंड कौन सी स्ट्रेटजी को कब इंप्लीमेंट करना है, हर चीज़ हम आपको आगे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, लास्ट वीडियो में जैसे आपका सबका सिर्फ एक ही डाउट था कि यहाँ पे स्ट्रेटजी को एंट्री कैसे करें, एग्जिट कैसे करें एंड कब हमें कितने टाइम फ्रेम का ट्रेड लेना है, हर चीज़ हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। कैसे आपको बिगिनर लेवल से बताएंगे कैसे आपको Olymp Trade से प्रॉफिट अर्न करना है। दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम ट्रेडिंग में एंट्री कर रहे हो तो भी आप ये वीडियो देख करके आप ट्रेडिंग से प्रॉफिट कमा सकते हो। सिर्फ आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। मैं पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा किस तरीके से ट्रेडिंग होती है Olymp Trade में, यानी एफटीटी यानी फिक्स टाइम ट्रेड आप कैसे कर सकते हैं, पूरी डिटेल में आपको चीज़ें समझ आने वाली हैं। और दोस्तों शॉर्ट टाइम में आप पैसा कमा सकते हैं किस तरीके से, आपको चलिए आगे बताते हैं। So without wasting any time let's start. So guys, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना Olymp Trade एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है अपने मोबाइल फोन में। उसका लिंक आपको comment बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे हम ओपन करते हैं तो ये है हमारा दोस्तों रियल अकाउंट, आपके सामने आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। रियल अकाउंट से मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और यहाँ पे नॉर्मली आप जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको कैंडलस्टिक नज़र आ जाता है, लेकिन सबसे पहले जब आप स्टार्ट करोगे तो उस टाइम आपको कैंडलस्टिक पैटर्न नज़र नहीं आते, ये भी डाउट था। तो यहाँ पे देखो आपको सबसे पहले टाइम फ्रेम पे क्लिक करना है। टाइम फ्रेम पे जैसे हमने क्लिक किया तो टाइम फ्रेम आपको चूज करना है 15 सेकंड या फिर 1 मिनट। तो यहाँ पे एरिया चार्ट सबसे पहले होता है, तो यहाँ से हटा करके आपको उसको जापानीज कैंडलस्टिक पे लाना है और टाइम फ्रेम आप करके आपको 1 मिनट कर देना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको समझा देता हूँ, यहाँ पे कैंडलस्टिक जो ये कैंडल बन रही है इसकी टाइमिंग रहेगी 1 मिनट। ओके, तो ये टाइमिंग रहेगी रहने वाली है 1 मिनट। तो कैसे आपको उसको ट्रेड करना है, कैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से आप अप लगाओगे तो मार्केट अगर अप जाते तो आपको प्रॉफिट होगा, अगर यहाँ से डाउन लगाओगे तो डाउन पे आपको कैसे प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे ये रहा डाउन दोस्तों, यहाँ पे आप ये टाइम फ्रेम होता है, ये होता है जो भी आपको क्वांटिटी जितना भी अमाउंट आपको लगाना है, और यहाँ पे टाइम फ्रेम इंडिकेटर्स वगैरह आपको मिल जाते हैं। तो किस तरीके से इन चीज़ों को यूज़ करना है सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से आपको यहाँ पे प्रॉफिट होता है। फॉर एग्जांपल अगर आप कोई सेवेंटी रुपीज़ का ट्रेड लेते हो तो यहाँ पे आपको उसके ऊपर प्रॉफिट होने वाला है सिक्सटी थ्री रुपीज़ का, यानी टोटल आपको यहाँ पे अप्रोक्सीमेट अगर आपको लगाएं तो वन थर्टी फाइव रुपीज़ आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलने वाला है। तो यहाँ पे कैसे आपको ट्रेड लेना है, कौन सी स्ट्रेटजी यूज़ करनी है, हर चीज़ आपको यहाँ पे दिखाएंगे समझाएंगे। तो किस तरीके से ट्रेड लेना है चलिए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको स्ट्रेटजी अप्लाई करनी है एंड दोस्तों फंडामेंटल एनालिसिस सीखना है, वो कैसे इंप्लीमेंट होती है, बिल्कुल आसान सा तरीका है। आपको सिर्फ वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप एज ए बिगिनर आपने अभी भी स्टार्ट किया है तो आप वेल अभी भी आप प्रॉफिट कमा सकते हो, बिल्कुल आसान तरीके से आप प्रॉफिट कमाओगे। तो यहाँ पे कोई आपको ज़्यादा यहाँ पे कन्फ्यूजन नहीं होने वाली है। अगर आप ईजी वे से प्रॉफिट कमाना चाहते हो शॉर्ट टाइम में तो काफ़ी अच्छा आप इजीली यहाँ से प्रॉफिट कमा पाओगे। सो वेल गाइज, यहाँ पे सबसे पहले आपको स्ट्रेटजी अप्लाई करने के लिए करना क्या है, यहाँ पे आपको इंडिकेटर का ऑप्शन है, इंडिकेटर के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिल जाता है बोलिंजर बैंड, लेकिन उसके साथ आपको डबल यहाँ पे लगाना पड़ेगा स्मूथ मूविंग एवरेज। तो किस तरीके से मैं आपको चलिए समझाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल आपने इंडिकेटर पे क्लिक किया, आपके सामने बोलिंजर बैंड का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। जैसे हम इस बोलिंजर बैंड पे क्लिक कर दें तो यहाँ पे एक हमारा बोलिंजर बैंड ऐड हो चुका है। तो प्लस के बटन पे आपको दोबारा जाना है एंड सेकंड आपको डबल बोलिंजर बैंड ऐड करना है। तो यहाँ पे गौर से देखिएगा, यहाँ पे इस टाइप से दो बोलिंजर बैंड आपके पास यहाँ पे आपके पास आ जाएंगे। तो ध्यान से रखिएगा, यहाँ पे आपको करना क्या, फर्स्ट वाले बोलिंजर बैंड को आपको जिसकी स्मूथ मूविंग एवरेज है उसको आपको 20 रहने देना है, लेकिन स्टैंडर्ड डेविएशन को आपको चेंज कर करके आपको यहाँ पे लेके आना है 3, राइट। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा और यहीं से ही आपकी एंट्रीज बनने वाले हैं, यहीं से ही आपका प्रॉफिट होने वाला है। बस सिर्फ इतना सा काम आपको करना है कि आपको स्मूथ मूविंग एवरेज को आपको 20 रखना है और स्टैंडर्ड डेविएशन को आपको 3 करना है एंड सेकंड वाले में आपको स्मूथ मूविंग एवरेज को 220 रखना है एंड स्टैंडर्ड डेविएशन को आपको 2 रखना है। सिंपली आपको डिस्प्ले पे दिख भी रहा होगा। तो इस तरीके से आपको करना है। देन उसके बाद आपके सामने मैं आपको बता दूं, जैसे ही कैंडल यहाँ से बाहर निकलती है, यानी 30 मूव, स्मूथ मूविंग एवरेज की तरफ जाती है, वैसे ही आपको कंफर्मेशन पे एंट्री करना होता है। एंड देन देखो कितना अच्छा यहाँ पे आपको रिजल्ट भी मिला है। तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए, फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे जैसे ही ये क्रॉसओवर करती है, यानी 20 मूविंग एवरेज को ये क्रॉसओवर करती है, 30 की तरफ जाती है, जो मैंने आपको सेकंड मूविंग एवरेज बताई, जो फर्स्ट लाइन है ये सेकंड लाइन को क्रॉसओवर करके 30 की तरफ जाती है एंड वहाँ से अगर वापस ग्रीन कैंडल बनाती है तो यहाँ पे आपको एंट्री करना है और यहाँ से आप 1 मिनट 2 मिनट्स का अपसाइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपकी टाइम फ्रेम कितना है। एंड दोस्तों ट्रेड करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको जिस भी एसेट के ऊपर, जिस भी करेंसी के ऊपर आप ट्रेड कर रहे हैं, यानी एफटीटी ट्रेड के अंदर जिसके भी अंदर आप ट्रेड कर रहे हैं, उसके लिए आपको सबसे पहले एक चीज़ ध्यान में रखना है, उसकी आपको फंडामेंटल जरूर जान लेनी है। आप फंडामेंटल कैसे जानना है चलिए वो भी आपको समझाते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पे आना है इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे। तो यहाँ पे इकोनॉमिक कैलेंडर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आप इस पे जाते हो तो यहाँ पे बहुत से करेंसी पेयर्स की क्या होती है दोस्तों, न्यूज़ आती रहती हैं। तो इसकी टाइमिंग आपको यहाँ पे है, यहाँ पे टाइमिंग आपको मिल जाती है। तो ये करेंसी पेयर्स की अगर ये न्यूज़ ग्रीन में आते तो मार्केट हमारा ग्रीन में जाने वाला है, अगर रेड में आती है तो मार्केट रेड की तरफ मूव करता है। मतलब जिस भी करेंसी पेयर के अंदर आप यहाँ पे ट्रेड कर रहे हो तो ध्यान से रखना दोस्तों, फंडामेंटल एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हर टाइमिंग में उसकी फंडामेंटल न्यूज़ आती है। फॉर एग्जांपल अगर कोई उसके अंदर कोई इंप्लीमेंट होता है, कोई पीएमआई रेशियो आती है, तो हर चीज़ यहाँ पे आपको नज़र आ जाता है और ये मार्केट को इम्पैक्ट करती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई न्यूज़ आती है और अगर आप किसी करेंसी पेयर के अंदर जाते हो तो यहाँ पे कोई करेंसी पेयर है यहाँ पे दोस्तों, इस करेंसी पेयर को ये चीज़ इम्पैक्ट करती है। अब फॉर एग्जांपल मैंने आपको अभी बताया कि स्ट्रेटजी के अंदर आपको एंट्री कैसे लेना। आप देखो यहाँ से मार्केट नीचे जा रहा था, 20 से 30 की तरफ गया तो 30 के आसपास आपको एंट्री लेनी है और यहाँ से आप अपसाइड की तरफ एक ट्रेड ले सकते हो। फॉर एग्जांपल एक ट्रेड आपको लेकर के भी दिखाते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे भी कोई नहीं बन रहा है।
ओके, सो यहाँ पे बना था बट यहाँ पे हम थोड़ा लेट हो चुके हैं, यहाँ पे हम एंट्री नहीं करेंगे। और पेशेंस के साथ, क्योंकि trading is a patience game, अगर आप पेशेंस के साथ ट्रेड करोगे तो वेल आप यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट कमाओगे। बट ध्यान में रखना ये क्रॉस ओवर नहीं होना चाहिए। अगर ये क्रॉस ओवर कर रहे होंगे तो आपको यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना है दोस्तों। सो वेल गाइज, अगर आपको बताते हैं यहाँ पे किस तरीके से आपको ट्रेड लेना है। फॉर एग्जांपल यहाँ से आपको लगता है मार्केट ऊपर जाएगा, फॉर एग्जांपल यहाँ से आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा, यानी गोल्ड का जो प्राइस है वो यहाँ से बढ़ने वाला है, तो यहाँ पे आपको देखो अप साइड की तरफ आप ट्रेड कर सकते हैं। तो अगर ऊपर चला गया तो आपका यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा, मतलब जितना अमाउंट लगाओगे उसके हिसाब से आपका प्रॉफिट हो जाएगा। अगर यहाँ से देखो दोस्तों फॉर एग्जाम्पल डाउन चला गया और अगर आपने डाउन लगाया है, यानी अगर आपने डाउन की साइड लगाया है और डाउन चला गया तो आपका प्रॉफिट हो जाएगा इजीली। बट अगर आपके अगेंस्ट जाता है तो आपके यहाँ पे लॉस भी होता है दोस्तों। ध्यान से, इसलिए पेशेंस का गेम है, आपको यहाँ पे पेशेंस के साथ यहाँ पे करना है एंड ईजी तरीके से आप यहाँ पे प्रॉफिट कमा पाओगे। बट लेकिन स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करनी है आपको। अगर स्ट्रैटेजी को आप प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट करोगे और 90% ये स्ट्रैटेजी काम करती है, 10% नहीं करती है। 90% का मतलब है कि आपको यहाँ पे अगर आप स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट करोगे तो आप इजीली प्रॉफिट कमा पाओगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसे हमने एक ट्रेड लगा के भी रखा हुआ है, आपके सामने मैं इसको जूम करता हूँ। ओके, सो यहाँ पे देखिए फॉर एग्जांपल ये ट्रेड जैसे हमने लगाया है, यहाँ पे हमने ट्रेड लगा के रखा है, ऊपर जा रहा है। अगर इन केस ये डाउन की साइड आ, आता है तो हमारा लॉस होगा, अगर ये अप साइड की तरफ जाता है, इस लाइन से ऊपर रहता है तो हमारा यहाँ पे प्रॉफिट होगा। और यहाँ पे मैं आपको लाइव ट्रेड दिखा भी देता हूँ, ट्वेंटी सेकेंड्स यहाँ पे रहे हुए हैं। तो यहाँ पे चलिए पूरा डिटेल में देख लेते हैं कि क्या होता है। सो ओके, सो यहाँ पे देखो रिजल्ट आ चुका है और हमें यहाँ पे जो हमारा प्रॉफिट है वो यहाँ पे आ चुका है। तो हमने स्ट्रेटजी ओनली यूज़ करी, जो हमारी स्ट्रेटजी मैंने आपको अभी समझाई वो यूज़ करी और यहाँ पे प्रॉफिट इजीली बन रहा है। तो आप इजीली प्रॉफिट बना सकते हो, स्टार्टिंग में अमाउंट कम रखना, लेकिन आप इजीली यहाँ पे प्रॉफिट कमा सकते हो एंड Olymp Trade से इजीली पैसा कमा के अपने उसको अपने बैंक अकाउंट के अंदर विड्रॉल कर सकते हो। बहुत ईजी। अगर सेटअप देखना चाहते हो कैसे विड्रॉल करना है, वो आई बटन पे वीडियो है। एंड दोस्तों फंडामेंटल एनालिसिस देख लेना, क्योंकि जब फंडामेंटल एनालिसिस आती है तो टेक्निकल एनालिसिस बिल्कुल भी काम नहीं करता है, तो इसलिए आपको वो जरूर देख लेना है। विदाउट फंडामेंटल एनालिसिस आपको ट्रेड नहीं करना है, फर्स्ट वो चेक करना, देन उसके बाद आपको Olymp Trade ओपन करके ट्रेड करने हैं। सो होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए आप पूरे चैनल को चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको और भी वीडियोज़ मिल जाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।